आठ मार्च की इस सभा में देश विदेश के समाचार लेकर गुरजिंदर सग्गू के साथ मैं हूँ चिन्मय दीक्षित। रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध विराम वार्ताओं के तीसरे दौर की समाप्ति के बाद भी दोनों देश अपने मतभेद कम कर पाने में विफल रहे। यूक्रेन पर जारी रूसी आक्रमण के बीच दोनों देशों के शिष्टमंडल सोमवार को पोलैंड की सीमा के निकट पश्चिमी बेलारूस में मिले। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार उच्चायुक्त कार्यालय का कहना है कि आक्रमण के आरंभ से अब तक यूक्रेन में 27 बच्चों सहित कम से कम 406 नागरिक मारे जा चुके हैं। रूस के रक्षा मंत्रालय ने सोमवार को घोषणा की थी कि उसकी सेना पूर्व में यूक्रेन की राजधानी कीव, खारकोफ और मारियोपोल शहर तथा पूर्वोत्तर में सुमी शहर में गोलाबारी रोककर नागरिकों को पलायन मार्ग प्रदान करेगी। लेकिन लोगों की निकासी लगातार तीसरे दिन भी विफल रही, क्योंकि संघर्ष विराम भंग करने के लिए दोनों पक्षों ने एक दूसरे को उत्तरदायी ठहराया। इस बीच तुर्की सरकार ने घोषणा की है कि वो तुर्की में त्रिपक्षीय वार्ता के लिए रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव और उनके यूक्रेनी समकक्ष दमित्रो कुलेबा को बृहस्पतिवार को आमंत्रित करेगी। रूस का कहना है कि युद्ध विराम के लिए यूक्रेन का विसैन्यीकरण और तटस्थता अनिवार्य शर्तें हैं, जबकि यूक्रेन तत्काल युद्ध विराम की मांग कर रहा है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने रूस के आक्रमण के कारण यूक्रेन में बढ़ते मानवीय संकट पर चर्चा की है। सोमवार को आपात बैठक के दौरान अमेरिका और अन्य देशों ने रूस से आह्वान किया कि वो यूक्रेन से नागरिकों के पलायन का सुरक्षित मार्ग उपलब्ध करवाए। लेकिन रूस ने तर्क दिया कि यूक्रेन अपने नागरिकों को देश छोड़कर जाने की अनुमति नहीं दे रहा है। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष की कार्यकारी निदेशक कैथरीन रसल ने कहा कि यूक्रेन छोड़कर जा चुके 17 लाख से अधिक लोगों में से 50 प्रतिशत बच्चे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि कई बच्चों को गहन मानसिक आघात पहुँचा है। रसल ने यूक्रेन में जारी सैन्य कार्रवाई के तत्काल स्थगन का आह्वान किया। उन्होंने जोड़ा कि पूरे देश में सभी जरूरतमंदों तक मानवीय सहायता सुरक्षित और त्वरित रूप से पहुँचाने के लिए पर्याप्त आश्वासनों की आवश्यकता है।
बैठक के प्रतिभागी देशों के प्रतिनिधियों ने यूक्रेन में मानवीय स्थिति के बारे में गंभीर चिंता व्यक्त की। उन्होंने हमले की चपेट में फंसे शहरों से लोगों के सुरक्षित निर्गमन हेतु मार्ग उपलब्ध करवाने का आह्वान किया। मानवीय सहायता के प्रावधान को अवरोध से बचाने के लिए फ्रांस और अन्य देश प्रस्ताव प्रारूप तैयार कर रहे हैं। परिषद में रूस की वीटो शक्ति के मद्देनजर सारा ध्यान रूस की प्रतिक्रिया पर ही केंद्रित है। जापान सरकार ने मंगलवार को मंत्रिमंडल की बैठक के दौरान रूस और बेलारूस पर अतिरिक्त प्रतिबंध लगाने की योजना को स्वीकृति दे दी। ये कदम यूक्रेन में रूस के सैन्य अभियान के जवाब में उठाया गया है। रूस के विरुद्ध लागू उपायों में तेल शोधन उपकरणों का निर्यात प्रतिबंध शामिल है। सैन्य मामलों से संबद्ध एक निजी कंपनी और एक अन्य संस्था की परिसंपत्तियाँ जब्त की जाएँगी। साथ ही 20 लोगों की परिसंपत्तियाँ भी जब्त होंगी। इनमें रूसी राष्ट्रपति के प्रशासनिक कार्यालय के उप प्रमुख और अन्य सरकारी अधिकारी शामिल हैं। राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन पहले ही इस सूची में मौजूद हैं। बेलारूस के खिलाफ लागू उपायों में सेना से जुड़े संगठनों पर निर्यात प्रतिबंध शामिल हैं। ये प्रतिबंध बेलारूस के सहयोगी रूस पर पहले से ही लगाया जा चुका है। सैन्य क्षमता सुदृढ़ करने में सहायक अर्धचालकों और अन्य उत्पादों पर भी प्रतिबंध लगाया गया है। बारह बेलारूसी लोगों की परिसंपत्तियाँ भी जब्त की जाएँगी। इनमें सरकारी अधिकारी भी शामिल हैं। साथ ही दस संगठनों की भी परिसंपत्तियाँ जब्त होंगी। रूस में विदेशी मीडिया को संचालन रोकने हेतु बाध्य करने वाले एक नए कानून को लेकर जापान सरकार के शीर्ष प्रवक्ता ने सोमवार को गहन चिंता व्यक्त की। मुख्य कैबिनेट सचिव मात्सुनो हिरोकाजू स्वतंत्र पत्रकारिता को प्रभावी ढंग से सीमित करने वाले हाल ही में लागू एक कानून का ज़िक्र कर रहे थे। संवाददाता सम्मेलन में बोलते हुए उन्होंने यूक्रेन के खिलाफ आक्रामकता के समर्थन में अफवाहें फैलाने के लिए रूस और उसके सरकारी मीडिया की निंदा भी की।
समाचारों में आपका फिर से स्वागत है। यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के चलते कच्चे तेल और अन्य वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि से वैश्विक अर्थव्यवस्था और जापानी व्यवसायों के प्रदर्शन पर पड़ने वाले दुष्प्रभावों की आशंकाओं के बीच टोक्यो शेयर बाज़ार में मंगलवार को गिरावट दर्ज की गई। मंगलवार को निक्केई सूचकांक सोमवार की तुलना में 430 अंक गिरकर 24,790 पर बंद हुआ। सूचकांक ने लगातार दूसरे दिन वर्ष का न्यूनतम स्तर छुआ। सोलह महीनों में पहली बार निक्केई सूचकांक 25,000 अंकों से नीचे बंद हुआ है।
यूक्रेन पर रूसी आक्रमण से पैलेडियम जैसी मूल्यवान धातुओं और गेहूँ सहित प्रमुख जिन्सों की कीमतें बढ़ती जा रही हैं, जिससे वैश्विक अर्थव्यवस्था पर इनके प्रभाव को लेकर चिंता बढ़ रही है। न्यूयॉर्क वाणिज्यिक बाजार में सोमवार को पैलेडियम का वायदा कारोबार 10 महीने में पहली बार अंतः दिवसीय लेन देन में अपने सर्वोच्च स्तर पर पहुँच गया। पैलेडियम की कीमत कुछ समय के लिए 3,425 डॉलर प्रति ट्रॉय आउंस तक पहुँच गई। पैलेडियम का उपयोग उद्योग और चिकित्सा क्षेत्र में किया जाता है। इसकी मदद से गाड़ियों से निकलने वाला धुआँ कम किया जाता है और ये दंत चिकित्सा में भी काम आता है। रूस इस धातु का प्रमुख उत्पादक देश है, लेकिन रूस पर लागू प्रतिबंधों के कारण पैलेडियम की आपूर्ति को लेकर चिंता पैदा हो रही है। वहीं गेहूँ की आपूर्ति भी चिंता का विषय बनी हुई है। रूस और यूक्रेन दोनों ही इसके प्रमुख निर्यातक देश हैं। शिकागो कारोबारी बाजार में सोमवार को गेहूँ के भावी सौदों का दाम कुछ समय के लिए चौदह वर्षों के रिकॉर्ड उच्च स्तर पर पहुँचा और लगभग तेरह डॉलर प्रति बुशल पर इसका लेन देन हुआ। टोक्यो महानगर सरकार ने मंगलवार को राजधानी में कोरोना वायरस के 8,925 नए मामलों की पुष्टि की। पिछले सप्ताह की तुलना में दैनिक आंकड़ा 2,900 कम है। दैनिक आंकड़ा लगातार तीसरे दिन 10,000 से कम रहा। ओसाका में अधिकारियों ने मंगलवार को 6,509 नए मामलों की पुष्टि की। पिछले सप्ताह की तुलना में दैनिक आंकड़े में 2000 से भी अधिक की गिरावट दर्ज की गई है। जापान सरकार ने देश के सर्वोच्च न्यायालय में निचली अदालत के उस निर्णय के विरुद्ध अपील दायर की है, जिसमें सरकार से उन लोगों को मुआवजा देने को कहा गया है, जिनकी भूतपूर्व सुजनन संरक्षण कानून के तहत जबरन नसबंदी की गई थी। ओसाका उच्च न्यायालय ने पिछले महीने तीन परिवादियों को सरकार की तरफ़ से मुआवजा देने का आदेश दिया था, जिनकी 1960 के दशक के अंत से 70 के दशक के आरंभ में जबरन नसबंदी की गई थी। इनमें से दो परिवादी श्रवण दोष से पीड़ित उम्र के नौवें और आठवें दशक में चल रहे पति पत्नी हैं। तीसरी परिवादी बीमारी के बाद बौद्धिक अशक्तता से पीड़ित एक महिला है। न्यायालय ने सुजनन कानून को अमानवीय और संविधान का उल्लंघन बताते हुए सरकार को आदेश दिया है कि वो वादियों को लगभग दो लाख चालीस हज़ार डॉलर का मुआवजा दे। अपने बचाव में सरकार ने कहा था कि इस कानून के विरुद्ध कार्यवाही करने की 20 वर्ष की अवधि की संविधि समाप्त हो चुकी है, जिसका तात्पर्य ये हुआ कि अब परिवादियों को मुआवजा मांगने का अधिकार नहीं रहा।
लेकिन अदालत ने अपने निर्णय में सरकार की इस दलील को ये कहते हुए अस्वीकार कर दिया था कि केंद्र सरकार के विरुद्ध मुकदमा दायर करने हेतु संपूर्ण जानकारी और विशेषज्ञों का आवश्यक परामर्श प्राप्त करना परिवादियों के लिए बहुत कठिन था। न्याय मंत्रालय ने बताया है कि सोमवार की अपील स्वास्थ्य और कल्याण मंत्रालय समेत अन्य संबद्ध पक्षों के साथ विचार विमर्श के बाद ही दायर की गई है। परिवादी पक्ष के वकीलों का कहना है कि जापान की नौ अदालतों में इसी तरह के मुकदमे दायर किए गए हैं, लेकिन सरकार को परिवादियों को हर्जाना देने का आदेश देने वाला ओसाका उच्च न्यायालय सर्वप्रथम है। जापान में अप्रैल से नए कानून के लागू होने के साथ ही व्यवसायों को कचरा कम करने के प्रयासों के तहत अपने यहाँ प्लास्टिक की मात्रा में कटौती करनी होगी। प्रमुख कन्वीनियंस स्टोर श्रृंखलाएँ निःशुल्क दिए जाने वाले चम्मच कांटों में प्रयुक्त प्लास्टिक की मात्रा कम करते हुए इस नए कानून के प्रति तैयारियाँ कर रही हैं। लॉसन कन्वीनियंस स्टोर की योजना अप्रैल से देश भर में अपने सभी स्टोरों में दिए जाने वाले चम्मच कांटों की डंडियों की लंबाई एक सेंटीमीटर कम करके उनमें छिद्र करने की है। लॉसन लकड़ी से बने चम्मच भी उपलब्ध करवाएगी। लॉसन का अनुमान है कि इससे हर साल करीब सड़सठ टन प्लास्टिक कम इस्तेमाल होगा। लेकिन प्रमुख कंपनियाँ बिक्री में कमी की आशंका के चलते प्लास्टिक उत्पादों पर शुल्क नहीं लगाना चाहती हैं।
और अब आज के प्रमुख समाचार एक बार फिर। रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध विराम वार्ताओं के तीसरे दौर की समाप्ति के बाद भी दोनों देश अपने मतभेद कम कर पाने में विफल रहे। यूक्रेन पर जारी रूसी आक्रमण के बीच दोनों देशों के शिष्टमंडल सोमवार को पोलैंड की सीमा के निकट पश्चिमी बेलारूस में मिले। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार उच्चायुक्त कार्यालय का कहना है कि आक्रमण के आरंभ से अब तक यूक्रेन में 27 बच्चों सहित कम से कम 406 नागरिक मारे जा चुके हैं। रूस के रक्षा मंत्रालय ने सोमवार को घोषणा की थी कि उसकी सेना पूर्व में यूक्रेन की राजधानी कीव, खारकोफ और मारियोपोल शहर तथा पूर्वोत्तर में सुमी शहर में गोलाबारी रोककर नागरिकों को पलायन मार्ग प्रदान करेगी। लेकिन लोगों की निकासी लगातार तीसरे दिन भी विफल रही, क्योंकि संघर्ष विराम भंग करने के लिए दोनों पक्षों ने एक दूसरे को उत्तरदायी ठहराया। इस बीच तुर्की सरकार ने घोषणा की है कि वो तुर्की में त्रिपक्षीय वार्ता के लिए रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव और उनके यूक्रेनी समकक्ष दमित्रो कुलेबा को बृहस्पतिवार को आमंत्रित करेगी। रूस का कहना है कि युद्ध विराम के लिए यूक्रेन का विसैन्यीकरण और तटस्थता अनिवार्य शर्तें हैं, जबकि यूक्रेन तत्काल युद्ध विराम की मांग कर रहा है।
जापान सरकार ने मंगलवार को मंत्रिमंडल की बैठक के दौरान रूस और बेलारूस पर अतिरिक्त प्रतिबंध लगाने की योजना को स्वीकृति दे दी। ये कदम यूक्रेन में रूस के सैन्य अभियान के जवाब में उठाया गया है। रूस के विरुद्ध लागू उपायों में तेल शोधन उपकरणों का निर्यात प्रतिबंध शामिल है। सैन्य मामलों से संबद्ध एक निजी कंपनी और एक अन्य संस्था की परिसंपत्तियाँ जब्त की जाएँगी। साथ ही 20 लोगों की परिसंपत्तियाँ भी जब्त होंगी। इनमें रूसी राष्ट्रपति के प्रशासनिक कार्यालय के उप प्रमुख और अन्य सरकारी अधिकारी शामिल हैं। राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन पहले ही इस सूची में मौजूद हैं। बेलारूस के खिलाफ लागू उपायों में सेना से जुड़े संगठनों पर निर्यात प्रतिबंध शामिल हैं। ये प्रतिबंध बेलारूस के सहयोगी रूस पर पहले से ही लगाया जा चुका है। सैन्य क्षमता सुदृढ़ करने में सहायक अर्धचालकों और अन्य उत्पादों पर भी प्रतिबंध लगाया गया है। बारह बेलारूसी लोगों की परिसंपत्तियाँ भी जब्त की जाएँगी। इनमें सरकारी अधिकारी भी शामिल हैं। साथ ही दस संगठनों की भी परिसंपत्तियाँ जब्त होंगी।